नमस्कर मेरे नाम है सुरेंदर सिंग और आप देख रहे हैं SM News आज हमारे साथ एक ऐसी प्यारी सी बिटिया है जिनका नाम है रोश्णी और मैं चाहूँगा कि रोश्णी अपने बारे बता है लेकि थोड़ा से मैं आपको बताए तो रोश्णी बहुत सारी जौब करती थी और एक अपने गाउं से चोटे से गाउं से आई है और यहाँ पर अब दिल्ली में आकर दिल्ली एंसी आर में आकर रह रहे हैं और यहाँ पर बहुजोंगों की आवाज उठाने का कार्रे कर रहे हैं अपना गाउं से आपका दिल्ली शहर में आके इस तरीके से पत्रगाई तर प्रॉफेशन में काम करने का मकसद बताएं मैं अपने बारे में बस यही बताना चाहूंगी कि मैं गाउं से आने का मतलब यह रहा कि मैं घर पे अपनी पैथलोजी चलाती थी जैसे कि मेरी पढ़ाई कंप्लीट हुई है डिप्लोमा मेडिकल लैब टेकनीसियन और साथी साथ अभी मेरा बीसी चल रहा है सर फाइनल यह तो पढ़ाई कंप्लीट होने के बाद मैं अपनी पैथलोजी चलाती थी और एक महिने चलाई मैं वहां से मुझे यह लगा कि अगर मैं अपनी पैथलोजी सिर्फ चलाती हूँ तो वहां पे सिर्फ मेरे गाउं के लोग पेसेंट और डॉक्टर लोग जानेगा बहुत करेंगे चवराहे आसपास के लोग जानेगे वहां से मिलेंगे भी तो मुझे पैसे मिलेंगे और मुझे क्या था मेरा शुरू से था कि मुझे नेम फे मनी प्लस पावर तीनो चारो चीजे कमानी है और सबसे बड़ा जो चीज था वो था ये कि मैं अपने मिशन को आगे ले जा सकती हूं और इसमें काम कर सकती हूं तो पहरी बार मैं यहां पे आई जब मुझे बहुत तलाश करने के बाद जौब ना मिली तो इसी करनाड प्लेस में मुझे एक बार आउसर मिला सिंगिंग का ओडिशन देने के लिए और मैं यहां पे समतावाज टीबी मनोज अंतनी सर से मिली और उनसे मैं बात करी कि सर मुझे भी अपने चैनल से में मौक दिया और जब उन्होंने मुझे मौका दिया तो मुझे यह लगा कि मैं अपने बहुजन के आवाज को आगे तक ले जाने के लिए सबसे बड़ी बात तो यह है कि मैं जिस गाउं से उठके आई थी मेरे लिए सोचना भी बहुत मुश्किल था सर कि मैं यह चीजे सोच भी सकू लेकिन फिर भी मुझे लगा कि नहीं किसी ने कहा है ना मैं इसलिए मैं पहले ही बता चुकी जैसा कि मैं बस मेरा यही था कि मैं सिर्फ पैसे ही नहीं मुझे मुझे एक मीडिया से मिल सकती है और दूसरी चीजी है कि मैं मीडिया के माध्यम से अपने बहुजन की आवाद जो कि मैं गाओं से हूँ मुझे पता है गाओं की परिशानी गाओं की और मेरे जैसे बहुत सारी ऐसी लड़किया है एक लाइन है हुनर तो सम्मे होता लेकिन किसी का छप जाता है तो बहुत सारे ऐसी लड़किया है जो कि अपने आपको दिखाना चाहती लेकिन उन्हें प् कर अपनी बाते शेयर करूंगी तो लोगों को एक मोटिवेशनल मिलेगा ठीक सर तो इसी लिए मैं पत्रकारिता से जुड़ना चाहिए और मैं अपने बहुजन समाज की आवाज को आगे तक ले जाने का प्रयास कर रही हूँ और मैं ऐसे ही करती रहूंगी अब जैसे आपको केपी चौदी साब ने आर्थिक सहयोग किया है तो क्या लगता है इस आर्थिक सहयोग से आपका सब कंप्लीट हो पाएगा मतलब कितना टाइम चला पाएंगे इस पैसे को और आगे इसको पैसे को कैसे बढ़ाना चाहेंगे बहुजन मीडिया के लोग आपको बहुत सारे देख रहे हैं तो आप किस तरीके से उनसे उमीदें करते हैं वो भी बताएं सर मैं बस यहीं उमीद करती हूँ कि लोग मुझे भी सपोर्ट करें सपोर्ट करने का मतलब यह है कि यहां पर अंजान शहर में मुझे कोई जानता नहीं लोग मुझे जाने और ऐसे प्रोग्राम सो हो जहां पर मैं अपनी बाते रख सकूँ लोगों को बता सकूँ और रहगी बात मीडिया की तो मीडिया मीडिया सभी देखता है चैनल सभी देखता है और जो मेरी तरह लोग होंगे मैं उनसे यहीं कहना चाहूंगी जो मेरी तर जरे चैनल सच्ची नीव गाउं से शहर तक रोष्णी जुनों ने अपने चैनल एक यूट्यूब पर चैनल बनाया है सच्ची रोष्णी गाउं से शहर तक और हम चाहेंगे कि आप सब लोग उसे लाइक करें शेयर करें और सबस्क्राइब करें ताकि रोष्णी की आवाज पूरे देश को रोश्ने कर सके आपने हमारे चैनल से बात करी धन्यवाद सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सबी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले